बस टाइम आ चुका है CRUD operation tutorial number two के बारे में, जहाँ पे हम लोग बात कर रहे होंगे जो कंप्लीट आपको पेज दिखाई दे रहा है इसको हम लोग किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। आज हम सिंपली इसको बनाएंगे H T M L and C S S की हेल्प से और बेसिकली धीरे धीरे हम लोग इसका बैक एंड भी देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा यही वीडियो होने वाला है कि हम लोग इसको किस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के करूँगा क्या, विंडो प्लस आर यहाँ पे टाइप करूँगा, मैं यहाँ पे टाइप करूँगा सिंपली पावर सेल, और ये जो पावर सेल है सिंपली एक टर्मिनल होता है, आप लोगों को नहीं पता तो मैं सिंपली आप लोगों को बता देता हूँ। और जैसे मैंने सिंपली इसको ओपन किया यार तो मेरे सामने होगा क्या, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ आप लोगों के लिए इस तरीके से, और मैं यहाँ पे आके सिंपली करूँगा क्या, सब कुछ क्लीन करूँगा। अब जैसे यार मैं सब कुछ यहाँ पे क्लीन करता हूँ तो ये सब कुछ क्लीन कर देगा, और मैं ई पे चलता हूँ और मैं यहाँ पे चल के डायरेक्टरी पे सेट डायरेक्टरी देखता हूँ। तो आप लोग देखो सिंपली इसमें मैंने प्रोजेक्ट्स नाम से पहले से डायरेक्टरी बना रखी है, मैं इसके अंदर जाऊँगा सी डी प्रोजेक्ट्स, और इसके अंदर जाके मैं अगेन डायरेक्टरी सेट करूँ तो इसमें आप लोग देखो एक सिंपली सी एस एस नाम से प्रोजेक्ट्स है, इसके अंदर मैं सिंपली एक डायरेक्टरी बना, बनाना चाहता हूँ। आप लोग कहाँ पे भी एक डायरेक्टरी अपनी बना लें, ठीक है। तो मैं सबसे पहले एक C D and C S S projects पे चलता हूँ, इसके अंदर चल के मैं अगेन डायरेक्टरी सेट करता हूँ। तो इसमें देखो काफ़ी मैंने प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं। तो सबसे पहले मैं करूँगा क्या, सबसे पहले मैं ऐसा करूँगा C D not C D I will write make directory form simply, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे कर्ड डाल देता हूँ। तो ये डायरेक्टरी बन के रेडी है। अब मैं सी डी फॉर्म कर्ड के अंदर चलता हूँ इस तरीके से, और मैं यहाँ पे एक सिंपली डायरेक्टरी बनाऊँगा सी एस एस नाम से, और सी डी मैं सी एस एस करूँगा। यहाँ पे लिखूँगा मैं सिंपली स्टाइल, मैं लिखूँगा यहाँ पे सी डी सी एस एस, और इसके अंदर मैं लिखूँगा टाइप, और राइट स्पेलिंग परफेक्ट लिखनी है, type null greater than style dot C S S, ठीक है। ये एक प्रोफेशनल लेवल वर्क होता है, जब आप लोग कंपनी के अंदर काम करोगे तो आप लोग सिंपली इस तरीके से अपना फोल्डर स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर सकते हो। और मैं C D and dot dot type करूँगा, और इसी के साथ साथ मैं करूँगा क्या, मैं यहाँ पे लिखूँगा type null greater than index dot H T M L. ये मेरी सिंपली एक एच टी एम एल की फाइल होने वाली है। सो मैं गाइज कोड एंड डॉट करूँगा इस तरीके से। ऑलराइट गाइज, मेरे पास यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड ओपन हो चुका। मैं इसी के साथ साथ करूँगा क्या, इस वेलकम स्क्रीन को मैं यहाँ पे हटा दूंगा सिंपली, ठीक है। और इस index dot H T M L वाली फाइल को जो मैंने रिसेंटली अभी अभी क्रिएट किया है इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लूँगा। इसी के साथ साथ ये जो मेरी स्टाइल वाली फाइल है इसके अंदर भी एक फाइल है सी एस एस का फोल्डर है, इसमें भी सिंपली एक स्टाइल वाली फाइल है, इसको भी मैं ओपन कर लूँगा इस तरीके से सिंपली। ऑलराइट, अब मैं सिंपली करूँगा क्या, मैं बेसिक टेम्पलेट यहाँ पे एच टी एम एल का टाइप कर लेता हूँ। एच टी एम एल के अंदर आके जो बेसिक से बेसिक टेम्पलेट होता है आप लोग टाइप करें अपने कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस वन, तो आपका बेसिक एक्सक्लेमेशन मार्क एंटर होगा। बट मैं simply index dot H T M L के अंदर हूँ, मैं इसके अंदर जाना पड़ेगा। ऑलराइट, अब मैं सिंपली व्यू पे क्लिक करके वर्ड रैप पे क्लिक कर लूँगा, इस तरीके से थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं सिंपली फॉर्म इस तरीके से फॉर्म कर, ठीक है, इस तरीके से। ये जो सी एस एस की फ़ाइल है इसको मैं लिंक करूँगा, जो आप लोगों को लिंक करना तो आता ही है, बेसिक मैंने ये चीज़ें बता रखी हैं। अगर आपने ये इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है क्या है तो आप लोग मेरी एच टी एम एल वाला प्लेलिस्ट देखें, आप लोग मेरी सी एस एस वाली प्लेलिस्ट भी देखें, ठीक है। अब देखो सिंपली क्या है, मैं एक बॉक्स लूँगा। मैं बॉक्स क्यों लूँगा गाइज, मैं बॉक्स इसलिए लूँगा क्योंकि मैं अगर यहाँ पे चलूँ तो इसके अंदर देखो कंप्लीट एक बॉक्स है। इस बॉक्स के अंदर सिंपली दो डिव लिए गए हैं, एक आपका सिंपली लेफ्ट साइड के अंदर है और एक आपका सिंपली लेफ्ट साइड के राइट साइड के अंदर है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले करूँगा क्या, यहाँ पे डालूँगा लेफ्ट साइड इस तरीके से, और इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे लूँगा डॉट राइट अंडरस्कोर साइड इस तरीके से। तो ये जो लेफ़्ट साइड है और इस लेफ़्ट साइड के अंदर मैं सबसे पहले करूँगा क्या, देखो लेफ़्ट साइड के अंदर एक इमेज आएगी, तो मैं यहाँ पे एक इमेज डाल देता हूँ। और मैं इमेज, अभी मेरे पास कोई इमेज है नहीं, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले बाहर एक क्लिक करके एक नया फोल्डर बनाऊँगा जिसका नाम होने वाला इमेजेज। और राइट ये जो फोल्डर होने वाला है ये फोल्डर मुझे बनाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूँगा, एक नया डायरेक्टरी बनाऊँगा इमेजेस करके, और इसके अंदर आके मैं करूँगा क्या, इसके अंदर वो इमेज डाल दूँगा। तो गाइस मैं एक मैंने सिंपली उस इमेज को प्रॉपरली कॉपी कर रखा। मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे आके आ, मैं चलता हूँ मेरे थर्ड पे और मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट्स पे चलता हूँ, सी एस एस प्रोजेक्ट्स पे चलता हूँ। इसी के साथ साथ मैं चलता हूँ फॉर्म कार्ड पे और ये इमेज वाला फोल्डर इसके अंदर मैंने इमेज ले रखी है, मैं इसको सिंपली पेस्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। ये देखो मुझे बोल रहा है कि could not find this item. All right, मैं सबसे पहले करूँगा क्या, सबसे पहले मुझे इस इमेज को यहाँ पे डालना पड़ेगा। जल्दी से मैं इस इमेज को यहाँ पे पुट कर लेता हूँ। ऑलराइट गाइज, आप लोग सिंपली देख सकते हो इमेज मैंने यहाँ पे प्रॉपरली डाल लिया। मैं एक काम करूँगा, इसको बंद कर दूंगा और इस इमेज वाले फोल्डर के अंदर आप लोग देख सकते हो वो इमेज आ चुकी है। इसका जो फॉर्मेट है वो सिंपली जी आई एफ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग का ये सिंपली सपोर्ट कर लेगा एच टी एम एल के अंदर। मैं एक काम करता हूँ, इमेजेस फोल्डर के अंदर चल के ये वाला सिंपली यहाँ पे डाल देता हूँ। मुझे इस कोड को रन करना पड़ेगा, तो मैं एक काम करता हूँ, गो लाइव पे मैं डायरेक्टली क्लिक करता हूँ इस तरीके से, और जैसे मैंने सिंपली गो लाइव पे क्लिक किया, एक नई टैब ओपन होती है मेरे सामने। सो यार आप लोग देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे एक बड़ी सी इमेज मुझे दिखाई दे रही है, बट इसको मुझे सेटलमेंट करना पड़ेगा। और इसके जस्ट नीचे मैं एक एंकर टैग लूँगा, वहाँ पे मैं लिख दूँगा सिंपली क्या, वहाँ पे मैं लिख दूँगा सिंपली चेक और नाउ इस तरीके से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली टाइप कर दूँगा चेक नाउ. मैं सिंपली इसी के साथ साथ एक फॉर्म लूँगा और उस फॉर्म के अंदर कुछ फॉर्म्स फील्ड्स होंगे। तो अभी के लिए आप लोग सिंपली ये समझो कि ये फॉर्म हम बाद में डिज़ाइन करेंगे। सबसे पहले हम लोग इस बॉक्स को थोड़ा सेट करते हैं। सबसे पहले मैं बेसिक सी एस टेम्पलेट यहाँ पे टाइप करूँगा। अभी बेसिक सी एस एस टेम्पलेट मेरे पास इंटर मारते कैसे आया, मैंने सी एस एस लिखा और इंटर मारा, इतना कोड मेरे पास आ चुका, क्यों कैसे आया। आप लोग क्या करें, आप लोग को मैंने पहले ही बता रखा, आप लोग सिंपली यूजर स्निपेट्स के अंदर जाएँ और यहाँ पे आप लोग अपना खुद का एक्सटेंशन क्रिएट कर ले। मैंने सिंपली क्रिएट कर रखा है, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे सिंपली बॉक्स, लेकिन उससे भी पहले मैं यहाँ पे बॉडी पे कुछ स्टाइल अप्लाई करना चाहता हूँ। सो आई विल राइट इसकी जो विड्थ और राइट, इसकी जो विड्थ होगी मैं यहाँ पे सिंपली सेट करूँगा हंड्रेड परसेंट एंड इसकी जो आपकी हाइट होगी वो आप लोग hundred view port height set कर दें, ठीक है। प्लेस आइटम आप लोग सिंपली सेट कर दें सेंटर, क्योंकि इस सेंटर में लाने का बहुत ही अच्छा तरीका होता है। आप लोग प्लेस आइटम सेंटर करें और आप लोग डिस्प्ले यहाँ पे ग्रीड करें तो चीज़ें ऑटोमेटिक प्रॉपरली सेंटर में आ जाती है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। और राइट, और इतना मेरा काम हो चुका है। मैं एक काम करूँगा, इस बॉक्स को डिज़ाइन करते हैं। तो ये जो मेरा बॉक्स होगा, सबसे पहले इसकी जो विड्थ होगी मैं हंड्रेड परसेंट करूँगा, नॉट हंड्रेड परसेंट यार, मैं सिंपली सेवेंटी परसेंट कर देता हूँ इसकी। और ये जो इसका हाइट होगा, इसका जो हाइट होगा मैं सिंपली सिक्सटी फाइव परसेंट कर देता हूँ। मैं बॉर्डर इसका one pixel solid and triple zero कर देता हूँ, ठीक है। और बॉर्डर रेडियस में सिंपली इसकी थ्री पिक्सल नहीं, मैं सिंपली ओनली फाइव पिक्सल कर देता हूँ, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं डिस्प्ले इसका करना चाहूँगा flex and justify content center and align item center, और मैं इसको सिंपली सेव करूँगा। तो आप लोग देखो इस तरीके से मेरे पास ये डेटा दिखाई दे रहा है जो कि परफेक्ट है। बट यार सिंपली मैं क्या करूँगा कि मैं इसकी हाइट को ऑटो करना चाहूँगा इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं इसमें कुछ पैडिंग सेट करना चाहूँगा। आई विल राइट, मैं कितना पैडिंग करूँ, मैं पैडिंग इसमें कर देता हूँ फिफ्टीन पिक्सल का, top to bottom left to right, all right. तो इस तरीके से मेरे पास ये ऑटो हाइट सेट हो चुकी है। अब देखो सिंपली क्या है कि ये जो मेरा बॉक्स होगा, इस बॉक्स के अंदर ऑब्वियसली एक लेफ्ट साइड है सिंपली, ठीक है। इस लेफ्ट साइड को हम लोग कुछ ना कुछ स्टाइल प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहले हम लोग करते क्या, सबसे पहले ये जो इमेज है इसमें कुछ एक एंकर टैग भी होगा, ऑब्वियसली सेट करेंगे। तो हम लोग लिखेंगे सिंपली इसकी जो विड्थ होगी वो विड्थ होगी कम्प्लीटली थर्टी परसेंट, ठीक है। और हाइट आप लोग सिंपली क्या करो हंड्रेड परसेंट कर दो इस तरीके से, ऑल राइट। और अभी के लिए मैं बैकग्राउंड का कलर अगर रेड करता हूँ तो आप लोग सिंपली देखोगे इसका कलर नीचे से एक लाइन से आपको दिख रही है, इस पीछे का कलर है बेसिकली, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लेफ्ट साइड के अंदर एक आपकी इमेज है उसका हम लोग विड्थ सेट कर देंगे हंड्रेड पिक्सल के अकॉर्डिंग, तो ये सिंपली सेट हो जाएंगे। काफ़ी शॉर्ट हो चुकी है, मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा इसको आ, कम से कम वन फिफ्टी पिक्सल इस तरीके से, ठीक है। या फिर आप लोग सिंपली टू हंड्रेड पिक्सल सेट कर सकते हो इसको, इस तरीके से सही दिखाई दे रही है। और इसी के साथ साथ एक सिंपली आपका एंकर टैग भी होने वाला है। तो जो चेक ना हो ये मुझे नहीं दिखाई क्यों हो रहा है, बट ये मुझे दिखना चाहिए था यार, चेक ना हो ये मुझे क्यों नहीं दिखाई दे रहा। मैं एक काम करूँगा, काम सिंपली ये होगा कि ये जो तीन प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे लिखी है सिंपली इसको मैं यहाँ पे कंट्रोल सी करता हूँ और मैं यहाँ पे आके कंट्रोल प्लस वी कर लेता हूँ। बस मुझे एक प्रॉपर्टी और ऐड करनी है। अब देखो चेक नाउ मुझे दिखाई दे रहा है, बट ये जस्ट इसके नीचे आना चाहिए।
तो मैं यहाँ पे सिंपली फ्लैक्स का जो भी डायरेक्शन मोड है वो सिंपली यहाँ पे कॉलम वाइज कर लेता हूँ। बस इतना ही करना है, देखो नीचे आ जाएगा और जो कि परफेक्ट है। इतना मुझे काम करना था, मेरा काम इतना हो चुका है। अभी जो इमेज है थोड़ा इसमें मार्जिन बॉटम से हम लोग स्पेस प्रोवाइड करना चाहेंगे। I will write twenty pixel obviously, तो ठीक है, थोड़ा नीचे दिखाई देगा। अब जो लेफ्ट साइड है उसके अंदर आपका एक एंकर टैग है ऑब्वियसली, इसका जो बॉर्डर रेडियस नहीं है, आप लोग सिंपली सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले आप लोग पैडिंग सेट करें टॉप टू बॉटम। आप लोग पैडिंग सेट ना करें। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसका टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म होगा वो कैपिटलाइज करें और टेक्स्ट का जो भी डेकोरेशन मोड है वो सिंपली आप लोग नन कर दें, क्योंकि टेक्स्ट डेकोरेशन का मतलब सिंपली ये होता है कि इसकी जो अंडरलाइन आ रही है वो आपको नहीं दिखाई देगी, ठीक है। तो देखो सिंपली नन मैंने कर दिया, सेव करके मैं आपको दिखाता हूँ नीचे नहीं दिखाई दे रही है। इसका फ्रंट की साइज़ हम लोग थोड़ा सा सेट करेंगे। I will write one point seven rem काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा बट सही है, थोड़ा कम कर लेते हैं हम लोग, इसको थ्री कर लेते हैं इस तरीके से। और ठीक है, इसके अंदर मैं फ्रंट की फैमिली सेट करूँगा ये वाली, ठीक है, और फ्रंट वेट मैं यहाँ पे लाइटर करूँगा इस तरीके से। और इसी के साथ साथ मैं करूँगा क्या, मैं एक काम और करूँगा यार, मैं सिंपली व्यू पे क्लिक करके वर्ड रैप पे क्लिक कर लेता हूँ इस तरीके से, चीज़ें मुझे क्लीन दिखाई देगी, मेरा कोड मुझे यहाँ पे क्लीन दिखाई देने वाला है। और इसी के साथ साथ मैं एक काम और करूँगा, मैं कर, कलर इसका सिंपली वाइट करूँगा, ठीक है, और मैं इसका बैकग्राउंड का कलर यहाँ पे कर दूँगा, कुछ भी कर सकते हो। मैं सिंपली लीनियर ग्रेडियंट का यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ लीनियर ग्रेडियंट टू राइट से मुझे एक कलर चाहिए जिसका नाम होगा सिंपली ब्लू, एंड एक कलर मुझे एक्वा टाइप से चाहिए, तो मैं यहाँ पे एक्वा लिख देता हूँ इस तरीके से। और मैं सिंपली इसको रिफ्रेश करता हूँ, इस तरीके से मुझे दिखाई दे रहा है। बट देखो सिंपली इस तरीके से दिखाई दे रहा है, आप लोग सिंपली विड्थ वगैरह सेट कर सकते हो। मैं इसमें पैडिंग सेट करूँगा, टॉप टू बॉटम मुझे चाहिए simply ten pixel, left right मुझे यहाँ पे चाहिए thirty pixel. So all right guys, आप लोग सिंपली इस चीज़ को देख सकते हो। इस तरीके से मेरे पास एक बटन दिखाई दे रहा है, मैं इसकी थोड़ी और पैडिंग लेफ्ट राइट सेट कर लेता हूँ इस तरीके से। अब मैं सिंपली करूँगा क्या, इसका जो बॉर्डर का रेडियस होता है, so I will write border radius मैं यहाँ पे सिंपली फोर्टी पिक्सल सेट कर लूँ। तो इस तरीके से मेरे पास ये सिंपली एक बटन रेडी हो जाएगा। अब ये जो बैकग्राउंड का कलर मैंने सिंपली रेड दे रखा है ना, इसको हटा दूंगा, क्यों मुझे दिखा सिंपली। तो आप लोग देख सकते हो इस तरीके से मेरे पास ये चीज़ परफेक्टली काम कर रही है, ठीक है। अब हम लोग बनाते हैं हमारा सिंपली फॉर्म। तो मैं एक काम करूँगा यहाँ पे चल के, मैंने सिंपली राइट साइड से सब कुछ यहाँ पे डी वगैरह ले रखा है। मैं सबसे पहले एक फॉर्म डिस कंट्रोल नाम से एक डी बनाऊंगा और इस फॉर्म कंट्रोल के अंदर सिंपली क्या होगा मैं अभी आपको बताता हूँ। इसके अंदर दो आपके कंट्रोलर होंगे, ठीक है, और इसके अंदर एक आपकी लेबल होगी और उसके अंदर मैं लिखूंगा सिंपली लेबल के अंदर फर्स्ट नेम, ठीक है, और मैं एक इनपुट लूँगा सिंपली, और इनपुट के अंदर मैं सिंपली क्या लिखूंगा, टाइप तो इस, इसका टेक्स्ट होगा। ये जो ऐप ने मैंने यहाँ पे लिखा है इसको मैं कंप्लीटली कॉपी करके आईडी के अंदर पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। ये आपको पता ही है, जब आप लेबल वाले पे क्लिक करोगे, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सिंपली फर्स्ट, ठीक है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सिंपली फर्स्ट और फर्स्ट अंडर और नेम इस तरीके से, ठीक है। आप लोग यहाँ पे प्लेस होल्डर भी सेट कर सकते हो फर्स्ट नेम, ठीक है। और ये चीज़ आप लोग सिंपली यहाँ पे सेट कर सकते हो, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। तो आप लोग देखोगे मुझे यहाँ पे सिंपली दिखाई दे रहा है फर्स्ट नेम, जो कि सही है। इसी कंट्रोलर को मैं कम्प्लीटली कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और इस फर्स्ट नेम की जगह मैं यहाँ पे यहाँ पे डाल दूंगा सिंपली लास्ट नेम, और ये जो लास्ट नेम है मुझे आईडी के अंदर भी चेंज करना पड़ेगा, और इंस्टेड ऑफ फर्स्ट मैं यहाँ पे सिंपली डाल दूंगा लास्ट, क्योंकि ये मेरा लास्ट नेम होने वाला है, और प्लेस होल्डर की जगह मैं सिंपली क्या डाल दूंगा लास्ट। ऑलराइट, तो मुझे यहाँ पे सिंपली एक लास्ट नेम का भी बटन तो आप लोग मिल जाएगा जस्ट इसके नीचे। इतना मेरा काम हो चुका है। अब मुझे इन दोनों फील्ड्स को पहले सेट करना है। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक काम ये और करूँगा कि गाइस ये जो इनपुट है इसको मैं एक क्लास प्रोवाइड करना चाहूँगा, और इसकी जो क्लास होगी वो होगी I N underscore field इस तरीके से, ठीक है। इसी को मैं कम्प्लीटली कंट्रोल सी कर सकता हूँ और यहाँ पे आके मैं सिंपली इस चीज़ को पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे प्रॉपरली सेट करें इस तरीके से इन फील्ड। अब देखो यार सिंपली बात कुछ ऐसी है कि ये राइट साइड को हम लोग थोड़ा सा डिज़ाइन करते हैं। तो जो मेरा बॉक्स है इसमें एक आपका राइट एंड साइड है, ठीक है। आप लोग सिंपली क्या करोगे, इसकी जो विड्थ आप लोग सिंपली पास करोगे सेवेंटी। सेवेंटी क्यों? क्योंकि ये जो आप लोगों ने विड्थ प्रोवाइड की है इसको थर्टी की है लेफ्ट वाले को, तो seventy plus thirty equal to hundred. तो मैं यहाँ पे सिंपली सेवेंटी परसेंट सेट कर देता हूँ। हाइट मैं ऑटो कर देता हूँ यहाँ पे सिंपली, और बैकग्राउंड का कलर मैं यहाँ पे रेड कर देता हूँ। तो ये देखो सिंपली परफेक्टली सा काम चल रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो बात कुछ ऐसी है कि मैं अगर ऐसा करूँ, मैं सिंपली ऐसा करूँ, ये जो इसकी मैं पोजीशन रिलेटिव कर दूँ एक बार, ठीक है। अब ये जो आपका राइट साइड है इसमें आपका एक फॉर्म भी है ऑब्वियसली, तो सिंपली सेम आप गोज फॉर फॉर्म के लिए प्रॉपर्टी अप्लाई करोगे, ठीक है। और मैंने सिंपली सेम गोज फॉर इसके लिए अप्लाई कर दी। मैं इसका बैकग्राउंड का कलर नहीं चेंज करना चाहता, मैं इसकी पोजीशन को रिलेटिव करा सकता हूँ। बस अभी के लिए मुझे इतना करना है। सबसे पहले मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे ये काम करना है कि इसके अंदर display flex and justify content center and align item आप लोग सेंटर पास करोगे, ठीक है। एंड आप लोग सिंपली फ्लेक्स का जो भी डायरेक्शन मोड होता है वो सिंपली आप लोग क्या पास करो, कॉलम वाइज। तो मैं यहाँ पे सिंपली कॉलम वाइज सेट कर देता हूँ, मतलब एक के नीचे एक दिखाई देगा। तो ये चीज़ मैंने क्यों की अभी आप लोग इस चीज़ को मैं आप लोगों को बताऊंगा, एक बार मैंने इसको कमेंट कर दिया, ठीक है। अब देखो सिंपली क्या है कि अगर मैं ऐसा करूं, इस फॉर्म के अंदर जाऊं और यहाँ पे मैं लिखूं सिंपली क्या, यहाँ पे मैं लिखूं यहाँ पे फॉर्म एंड कंट्रोल इस तरीके से, ठीक है।
इस तरीके से मैं लिखूँ इस चीज़ को, और मैं सबसे पहले क्या करूँ, इसकी जो विड्थ है मैं कंप्लीट हंड्रेड परसेंट कर दूँ इस तरीके से। अब जैसे मैंने विड्थ इसको हंड्रेड परसेंट किया, देखो ऑटोमेटिक चीज़ें सेट हो चुकी हैं परफेक्टली। अब मैं एक काम करूँगा, वो काम सिंपली ये होगा कि ये जो मेरा फॉर्म कंट्रोल है इसके अंदर मैं सिंपली एक और क्लास पास कर दूंगा रो, इस तरीके से। सेव करता हूँ मैं इसको, ठीक है ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा फॉर्म है इसके अंदर एक सिंपली रो नाम से क्लास है, इसकी जो विड्थ होगी इसमें मैं सिंपली विड्थ तो मैंने प्रोवाइड करी रखी है, मैं डिस्प्ले यहाँ पे करूँगा flex and justify content center. So display flex, justify content center and align item center. तो मैं यहाँ पे सिंपली अलाइन आइटम सेंटर के पास कर देता हूँ। अब देखो सिंपली हुआ क्या यहाँ पे, हुआ सिंपली ये है कि first name and last name ये सिंपली दोनों साइड बाय साइड आ चुके हैं जो मुझे चाहिए था, ठीक है। अब सिंपली क्या करेंगे हम लोग, ऐसा करेंगे कि ये जो मेरा सिंपली रो है या फिर मेरा फॉर्म कंट्रोल है, आप लोग कोई भी एक क्लास सेलेक्ट कर लें, मैं सिंपली रो ही कर लेता हूँ। इसमें जो मेरा कंट्रोलर है, अब देखो सिंपली आप लोगों को ध्यान होगा कि मैंने यहाँ पे कंट्रोल नाम से क्लास डिफाइन की थी, मैं इसको कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पे मैं सिंपली चीज़ को पेस्ट करता हूँ, ठीक है। जिसकी मैं विड्थ सेट करना चाहूँगा फिफ्टी परसेंट, तो मैं यहाँ पे simply fifty percent according to parent div मैं यहाँ पे सिंपली फिफ्टी परसेंट सेट कर देता हूँ। तो आप लोग सिंपली करोगे क्या, आप लोग आ, इसकी भी विड्थ सेट कर दें, ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं यहाँ पे विड्थ हंड्रेड, आप लोग सिंपली एक काम करें यार, आप लोग इसको फॉर्म कंट्रोल ही सेट कर लें, ये सही रहेगा। और इसकी जो हाइट होगी, आई विल राइट हाइट में सिंपली इसकी ऑटो कर लेता हूँ, सेव करता हूँ, मैं रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो प्रॉपरली आ चुकी है। अब देखो मुझे करना है, अब तो उसको बस सिंपल सा लॉजिक है, इसको में कुछ है ही नहीं। कंट्रोलर के अंदर सिंपली क्या है, इस कंट्रोलर के अंदर आपका सिंपली एक इनफील्ड है। इनफैक्ट मैं एक काम करूँगा, ये जो इनफील्ड है इसको मैं कंट्रोल सी करूँगा, क्योंकि मैंने सिंपली सारे इनपुट्स को एक एक क्लास प्रोवाइड कर रखी है। मैं इसको हटाता हूँ, परफेक्ट। मैं यहाँ पे सिंपली इसकी जो विड्थ होती है वो सेट कर लेता हूँ, I will write complete hundred percent. अब जैसे मैंने कंप्लीट हंड्रेड परसेंट किया ना, तो देखो फर्स्ट नेम तो ऊपर आ जाएगा और ये जो लास्ट नेम है ये भी ऊपर आ जाएगा, इसके कंप्लीट ये हंड्रेड परसेंट का विड्थ प्रोवाइड कर लेगा, ठीक है। मुझे ये चाहिए था। और ये जो कंट्रोलर है इसमें मैं सिंपली मार्जिन सेट करना चाहूँगा, टॉप टू बॉटम बिल्कुल जीरो, लेफ्ट टू राइट आप लोग सिंपली फोर पिक्सल सेट कर दें इस तरीके से। अब ये परफेक्टली सेट हो चुका है, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस वाली बात नहीं। अब देखो सिंपली बात कुछ ऐसी है कि अगर मैं ऐसा करूं, मैं सिंपली क्या करूं, मैं अगर ऐसा करूं, मैं हाइट सेट करूं यहाँ पे आके, और आप लोग सिंपली हाइट वगैरह सेट कर लोगे। I know मैं यहाँ पे हाइट आके सिंपली थर्टी फाइव पिक्सल सेट करूँ, तो यार आप लोग सिंपली देख सकते हो इस तरीके से इसमें हाइट भी सेट हो चुकी है। और इसी के साथ साथ मैं इसके लेबल भी सेट करना चाहूँगा, तो लेबल कहाँ पे है, लेबल सिंपली एक लेबल नाम से डी आप लोग या तो इसको क्लास प्रोवाइड कर दो या फिर आप लोग करो क्या इसको डायरेक्टली टैग नेम से सेट कर लो, क्योंकि और कोई लेबल इसमें होने वाली नहीं है।
मैं यहाँ पे सिंपली सेट करूँगा इसका जो colour colour R G B simply इस तरीके से, और मैं यहाँ पे आके सिंपली इसका जो कलर होगा मैं यहाँ पे सेट करना चाहूँगा। एक रेंडम सा मैं यहाँ पे सिंपली कलर पुट कर लेता हूँ। मैं काफ़ी थोड़ा ठीक ठाक कर लेता हूँ यहाँ पे। एंड फ्रंट फैमिली में इसकी एरियल ये वाली सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसी के साथ साथ मैं टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज कर लेता हूँ। मार्जिन मैं टॉप टू बॉटम यहाँ पे कर लेता हूँ, फोर पिक्सल लेफ्ट राइट बिल्कुल जीरो कर लेता हूँ। तो देखो थोड़ा ठीक ठाक मुझे यहाँ पे चीज़ें दिखाई देंगी जो कि परफेक्टली दिखाई दे रही है। ये जो इनपुट फील्ड है इसके अंदर मैं आके एक काम और करूँगा, पैडिंग में सेट करूँगा टॉप टू बॉटम बिल्कुल जीरो, लेफ्ट टू राइट आप लोग सिंपली ट्वेंटी पिक्सल सेट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से मैं स्टार्ट कर सकता हूँ अभी लिखना। एंड इसका जो फ्रंट का साइज़ होगा I will write one point one rem इस तरीके से। और फ्रंट की फैमिली भी मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ। आप लोग गूगल फॉन्ट्स का यूज़ कर सकते थे। मैं सिंपली एक रैंडम सा यहाँ पे फ्रंट फैमिली डाल रहा हूँ, ठीक है, जो इनबिल्ट होता है सी एस एस के अंदर। अब इसी के साथ साथ मैं इसमें आ, इसका जो आउटलाइन होता है वो नन कर सकता हूँ। और सिंपली इसका जो बॉर्डर होगा मैं वन पिक्सल सॉलिड, और मैं सिंपली क्या पास कर सकता था इसके अंदर, आर जी बी के अंदर मैं सिंपली ये वाला कलर पास कर सकता था। दैट्स ग्रेट. तो मैं सिंपली इस तरीके से इस चीज़ को रख सकता हूँ अभी के लिए, और जो कि काफ़ी सही है। आप लोग सिंपली इसमें बॉर्डर रेडियस हल्का सा प्रोवाइड कर सकते हो। I will write only four pixel, मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए, तो मैं इस तरीके से सिंपली इस चीज़ को रख सकता हूँ। ठीक है, तो सिंपली हुआ क्या यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सिंपली और आ, मैं आपको दिखाऊँ तो इस कलर रेड को मैं यहाँ पे एक बार रिमूव करता हूँ। मेरा कलर रेड कहाँ पे है, और राइट इस रेड कलर को मैं यहाँ पे रिमूव करता हूँ, सेव करता हूँ मैं। तो आप लोग देखो फर्स्ट नेम लास्ट नेम इस तरीके से मेरे पास ये दोनों फील्ड्स आ चुकी हैं परफेक्टली। अब मुझे सिंपली बनाना है ईमेल के लिए, तो ईमेल का जो फील्ड होगा वो कंप्लीट एक ही होगा, जो कंप्लीट होगा वो एक ही होगा। मैं सिंपली यहाँ पे चलता हूँ और ये जो मेरा सिंपली फॉर्म कंट्रोल है, मैं थोड़ा सा इसको पहले सेट कर लेता हूँ इस तरीके से। अब ये जो मेरा फॉर्म कंट्रोल है, ये फॉर्म कंट्रोल कहाँ पे एंड हो रहा है, ये फॉर्म कंट्रोल आपका सिंपली यहाँ पे एंड हो रहा है, क्योंकि जस्ट फॉर्म के जस्ट नीचे ही वो फॉर्म कंट्रोल है। तो मैं यहाँ पे सिंपली चलता हूँ डॉट फॉर्म कंट्रोल कंट्रोल इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे सिंपली डाल देता हूँ कंट्रोल, ओके। और इसके अंदर मैं एक काम करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ इस चीज़ को, और राइट, और इनफैक्ट मैं लेबल को भी यहाँ पे कंट्रोल सी करता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पे सिंपली इस चीज़ को यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। इसकी जगह मुझे करना पड़ेगा ईमेल, और इसकी जगह मुझे यहाँ पे पास करना पड़ेगा ईमेल, और सिंपली इसी के साथ साथ मुझे इस टेक्स्ट की जगह भी सेट करना पड़ेगा ईमेल, और इसकी जगह भी मुझे लास्ट नेम की जगह भी मुझे इस आईडी की जगह मुझे टाइप करना पड़ेगा ईमेल। आप लोग प्लेस प्लेस होल्डर भी दिखा सकते हो ईमेल। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, ईमेल यहाँ पे लिख देता हूँ ईमेल। ऑलराइट, तो जैसे मैंने ईमेल किया तो ऐसे मेरे पास चीज़ें आ चुकी हैं। मैं करूँगा क्या, मैं सिंपली ऐसा करूँगा, ये जो मेरा फॉर्म कंट्रोल है ये जो मेरा फॉर्म कंट्रोल है इस पर मैं सिंपली चल के करूँगा क्या, फ्लेक्स का जो भी डायरेक्शन मोड होता है मैं सिंपली अगर कॉलम वाइज कर दूँ इसको, मैं इसको कॉलम वाइज कर दूँ और मैं सिंपली इसको रिफ्रेश कर दूँ तो ये देखो इस तरीके से मेरे पास ये चीज़ आ रही है। बट क्या ये सही है? इस तरीके से हम लोग इस चीज़ को नहीं कर सकते। तो ये जो मेरा सिंपली फ्लेक्स डायरेक्शन इसको मैं सिंपली सेट करना चाहूँगा यहाँ से, इसको मुझे इसको नहीं करना चाहिए। अब आप लोग देख सकते हो इस तरीके से प्रॉपरली चीज़ें सेट हो चुकी हैं। कैसा लग रहा है आप लोगों को? ये चीज़ प्रॉपरली सेट हो चुकी है जो कि परफेक्ट है, ठीक है। तो होप की चीज़ें क्लियर हैं। और इसी के साथ साथ मैं इसमें पैडिंग भी सेट करना चाहूँगा, हल्का सा मैं इसमें पैडिंग सेट करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा इसमें पैडिंग सेट कर देता हूँ यार। पैडिंग में इसमें top to bottom zero left to right only five pixel का सेट कर देता हूँ। तो ये देखो सिंपली थोड़ा सेट हो जाएगा चीज़ें। अरे मुझे नहीं चाहिए सिंपली इस पैडिंग को, मुझे चाहिए भी नहीं था, मैं एक्चुअली मैं इसको क्यों फालतू में करूँ इसको। अब सिंपली क्या करना है, सबसे पहले ये जो फॉर्म कंट्रोल है इसमें सबसे पहले मैं मार्जिन सेट करूँगा top to bottom ten pixel left to right zero obviously इस तरीके से। तो देखो थोड़ा ज़्यादा ही गैप आ चुका, मैं यहाँ पे आ, कितना करूँ, मैं यहाँ पे सिंपली फाइव पिक्सल का सेट कर लेता हूँ ऑब्वियसली, ठीक है। अब सही है। और इसी के साथ साथ ये परफेक्टली चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। बट सिंपली क्या करूँगा मैं, ये इनपुट फील्ड है, इस इनपुट फील्ड को मैं सिंपली एक काम और करूँगा, और वो काम सिंपली ये होगा कि इसमें मैं एक क्लास और ऐड कर दूंगा। मैं लिख दूंगा यहाँ पे सिंपली सेक नाम से, या फिर आप लोग कुछ भी एक क्लास प्रोवाइड कर दो, कंट्रोल सेक मतलब सेकंड यार, कुछ भी आप लोग सिंपली प्रोवाइड कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। इसकी जो विड्थ होगी मैं यहाँ पे सिंपली पास करूँगा नाइन्टी सेवन परसेंट। आप लोग थोड़ा सेटिंग दिखाने के लिए बस, इससे ज़्यादा ये चीज़ कुछ नहीं करती। और मैं इसको पोजीशन रिलेटिव करके लेफ्ट से थोड़ा इसको खिसका सकता था, I will write fifty percent and transform simply, ठीक है, ट्रांसलेट एक्स माइनस फिफ्टी परसेंट इस तरीके से। तो मैं इस तरीके से चीज़ को खिसका सकता था। थोड़ी कम इसकी विड्थ हो चुकी है ऑब्वियसली। मैं इसको अगर हंड्रेड पे करता तो क्या होता, सिंपली अगर मैं इसको रिफ्रेश करके आप लोगों को दिखाऊँ तो हंड्रेड पे ठीक है, पर थोड़ी सी मुझे कम करनी पड़ेगी, नाइन्टी एट परसेंट मैं इस चीज़ को कर देता हूँ इस तरीके से। सो ऑल राइट, नाइन्टी नाइन कर दिया मैंने। अब ये परफेक्टली ठीक है। अब ये जो मेरा लेबल दिखाई दे रहा है इसको भी मुझे सेट करना पड़ेगा। तो लेबल भी आप लोग एक क्लास प्रोवाइड कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिंपली एक क्लास प्रोवाइड कर देता हूँ। मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ एल बी, ठीक है, कंट्रोल सी मैं इसको करता हूँ, एल बी मतलब लेबल। यार आप लोग शॉर्ट के अंदर मैं सिंपली इस चीज़ को लिख रहा हूँ, मुझे पता है यार ये चीज़ आप लोगों को सभी को आती होंगी, तो मैं पोजीशन रिलेटिव इसको कर रहा हूँ। और या फिर मैं इसको एक काम करता हूँ, मार्जिन लेफ्ट से इसको क्या करता हूँ मैं टेन पिक्सल का गैप दे देता हूँ इस तरीके से। ऑल राइट, या फिर मैं इसको फोर पिक्सल का इस चीज़ को गैप दे देता हूँ यहाँ से इस तरीके से। अब मुझे परफेक्टली दिखाई दे रहा है ईमेल। सो इतना मेरा ईमेल का भी हो चुका है। मैं सिंपली अभी करूँगा क्या, मैं जॉब पोस्ट, वो बहुत ही सिंपल सिंपल चीज़ें है। मैं अगर इसको कम्प्लीटली कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूँ तो ये देखो सिंपली मेरे पास ऑटोमेटिक यहाँ पे बन जाएगा। सो अब मुझे बस चेंज करना और उससे ज़्यादा कुछ करना नहीं है। मैं कोड पे चलता हूँ सिंपली और यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ मेरा एल बी वगैरह। मैं एक काम करता हूँ, इस ईमेल को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपली जॉब पोस्ट सिंपली, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिंपली जॉब, इस तरीके से जॉब लिखना था सॉरी, और जॉब मैं यहाँ पे कर देता हूँ। और ईमेल के लिए मैं यहाँ पे इस, इस ईमेल को मैं टेक्स्ट कर दूँगा, ऑल राइट। और इसी के साथ साथ मैं करूँगा कि इसकी आईडी जो मैंने सिंपली यहाँ पे लेबल के अंदर फोर के अंदर लिखा वो मुझे पास करनी है, तो मैं यहाँ पे जॉब पास कर देता हूँ इस तरीके से। और मैं यहाँ पे ऑल राइट गाइज, स्पेलिंग बहुत ज़्यादा गड़बड़ी हो रही है, I know I don't know simply क्या हो रहा है सिंपली ये चीज़ आज इस तरीके से। और मैं यहाँ पे जॉब पोस्ट सेट कर देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो जॉब पोस्ट भी कम्प्लीटली आ चुकी है, ईमेल और सारी चीज़ें यहाँ पे परफेक्टली काम कर रही है, ठीक है। लास्ट फील्ड चाहिए मुझे सिंपली हमारा फ़ोन नंबर के लिए, तो मैं यहाँ पे सिंपली इसको कम्प्लीटली कंट्रोल सी करता हूँ और मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। सेम गोज फॉर मैं आपको जल्दी से करके मिलता हूँ, ठीक है। सो ऑलराइट गाइज, मैंने इस चीज़ को कर लिया प्रॉपरली और आप लोग सिंपली देख सकते हो मुझे यहाँ पे फ़ोन का भी एक फील्ड प्रॉपरली मिल चुका है जो कि परफेक्ट है। अब देखो सिंपली क्या है कि मुझे एक बटन चाहिए और वो बटन मुझे किस तरीके से चाहिए मैं आपको बताता हूँ। मैं इस फॉर्म के जस्ट नीचे आता हूँ, मुझे एक सबमिट का बटन चाहिए। मैं इनपुट लिखता हूँ और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ सबमिट और मैं यहाँ पे पास करूँगा सिंपली सबमिट। मैंने सिंपली सबमिट को सेव किया और इसकी वैल्यू वगैरह मुझे सबमिट ही पास कर देनी है इस तरीके से, ठीक है, परफेक्ट। ये देखो सबमिट का बटन इस तरीके से मुझे मिल रहा है। मैं थोड़ा इसको सी एस एस प्रोवाइड करना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे करूँगा क्या, मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से लिखूँगा कि अगर सबमिट होता है, मैं सिंपली ऐसा कर देता हूँ इनपुट सिंपली जो भी इसका टाइप इक्वल टू मैं अगर सबमिट करता हूँ इस तरीके से, तो इस पर मैं सिंपली एक सी एस एस अप्लाई करना चाहूँगा। मैं यहाँ पे सिंपली सेट करना चाहूँगा इसका बैकग्राउंड कलर रेड। अब देखो मैंने रेड किया तो सिंपली रेड हो चुका है, ठीक है। तो सिंपली क्या है, विड्थ हंड्रेड परसेंट एंड आप लोग हाइट को सेट करें ट्वेंटी पिक्सल इस तरीके से, ठीक है। ट्वेंटी पिक्सल बहुत ही कम है, मैं इसको फोर्टी पिक्सल सेट कर लेता हूँ इस तरीके से, और फोर्टी तो नहीं, इनफैक्ट मैं थर्टी फाइव ही कर लेता हूँ। और इसी के साथ साथ मैं इसको margin top to bottom twenty pixel, left to right zero, इस तरीके से मैं सिंपली इस चीज़ को सेट करूँगा। सो इसी के साथ साथ मैं इसका टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज करूँगा, कलर इसका वाइट करूँगा सिंपली, ठीक है। ऑल राइट, वाइट करना था, चलो ये भी चलेगा, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं इसका मार्जिन सेट मैंने कर लिया है, मार्जिन मैं परफेक्टली सेट कर रखा है मैंने। इसका बैकग्राउंड का कलर मैं सिंपली सेट करूँगा, कुछ एक अलग सा मैं रैंडम सा कलर ये वाला पुट कर देता हूँ और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ इस तरीके से। इसी के साथ साथ मैं इसका फ्रंट का साइज सेट करूँगा, I will at one point two rem, और फ्रंट की फैमिली भी ठीक ठाक होनी चाहिए। आप लोग सिंपली ये वाली सेट कर दें और इसी के साथ साथ हम लोग सिंपली करेंगे क्या, हम यहाँ पे सिंपली सेट करेंगे इसमें इसका आउटलाइन, तो हम लोग इसका आउटलाइन नन कर देंगे एंड इसका जो बॉर्डर होता है वो भी हम लोग सिंपली यहाँ पे आके क्या कर देंगे, बॉर्डर भी हम लोग सिंपली क्या कर देंगे, नन कर देंगे इस तरीके से। और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो सिंपली इस तरीके से मुझे मिल रहा है सिंपली, ठीक है, जो कि परफेक्ट है। अब हम लोग करेंगे क्या, अब हम लोग सिंपली ऐसा करेंगे, यहाँ पे आके फोर्टी पिक्सल हम लोग सिंपली इस चीज़ को सेट करेंगे और मैं यहाँ पे फोर्टी फाइव पिक्सल इस चीज़ को सेट कर लेता हूँ, परफेक्ट। और मैं सिंपली यहाँ पे आके कर्सर इसको पॉइंटर सेट कर दूंगा इस तरीके से। सो यार परफेक्टली मुझे चीज़ दिखाई दे रही है। मैं इसका बॉर्डर रेडियस भी सेट करना चाहूँगा और मैं यहाँ पे बॉर्डर रेडियस भी इनफैक्ट फाइव पिक्सल सेट कर देता हूँ, ठीक है, सही है। और जब भी इस पर कोई होवर करे तब हम लोग कोई दूसरी वैल्यू इस पर डिफाइन कर देंगे प्रॉपर्टी में, आई मीन मैं इस पर सिंपली चलता हूँ, पेस्ट करता हूँ, होवर पे मैं सिंपली चलता हूँ इस तरीके से। और मैं यहाँ पे बैक इसकी ओपेसिटी कम कर दूंगा, बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं करना चाहूँगा। ओपेसिटी इसकी पॉइंट सेवन कर दूंगा तो ये थोड़ा ठीक ठाक मुझे दिखाई देगा इस तरीके से, ठीक है। तो सिंपली क्या है कि अगर मैं इसका transition simply transition duration set कर दूँ, आई मीन सेट कर दूँ कितना, फोर्टी मिली सेकेंड्स इस तरीके से। इसी चीज़ को मैं अप्लाई करके यहाँ पे भी अप्लाई कर दूँ, सेव करूँ और मैं इसको रिफ्रेश करूँ, ये देखो मुझे इस तरीके से परफेक्टली मिल रहा है, जो कि सही है, ठीक है, इस तरीके से। तो गाइस ये जो ओपेसिटी है मुझे यहाँ पे सिंपली सेट करनी पड़ेगी और ये जो ओपेसिटी है मैं यहाँ पे आके करूँगा क्या, मैं यहाँ पे सिंपली वन कर दूंगा इसको। अभी मुझे इस तरीके से दिखाई देगा, अब मुझे इस तरीके से दिखाई देगा, परफेक्ट, ठीक है। अब इतना हमारा काम हो चुका है। अब हम सिंपली एक एरर मैसेज का भी एक डिव क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम लोग डायनेमिकली इसमें एरर भी दिखा पाएँ। तो वो हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं, देखो सिंपली क्या है, मैं HTML पे चलूँ सिंपली, ठीक है, और मैं यहाँ पे जस्ट टॉप पे चलूँ और यहाँ पे जस्ट इस बॉक्स पे यहाँ पे मैं डॉट एरर मैसेज इस तरीके से मैं यहाँ पे लिख दूँ this is the some error, आप लोग कुछ भी लिख सकते हो, दिस इज दी सम और एरर इस तरीके से, ठीक है। और एरर मैसेज मैं यहाँ पे कंट्रोल सी करता हूँ, सेव करता हूँ इस तरीके से। सो परफेक्ट। अब मैं यहाँ पे सिंपली चलता हूँ, जस्ट मैं टॉप पे इसका सी एस एस अप्लाई कर देता हूँ क्योंकि ये टॉप पे आने चाहिए थी कायदे से। मैं सिंपली इसको पेस्ट कर देता हूँ और इसकी जो विड्थ होगी अकॉर्डिंग टू हमारा बॉक्स हम लोग सिंपली इसको सेट करेंगे सेवेंटी परसेंट इस तरीके से। और हम लोग हाइट सेट करेंगे इसको, यहाँ पे कितना हाइट हम लोग सिंपली सेट करेंगे ऑब्वियसली फोर्टी पिक्सल। और बैकग्राउंड का कलर मैं सिंपली रेड पास कर दूंगा। टेक्स्ट अलाइन यहाँ पे हम लोग सेंटर कर देंगे और कलर इसका सिंपली हम लोग वाइट कर देंगे। टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज कर देंगे और फ्रंट की जो फैमिली होगी हम लोग सिंपली एक फ्रंट फैमिली भी सेट कर देंगे इसके अंदर। और अभी के लिए हम लोग इतना ही करते हैं, बट हम लोग सिंपली इसकी पोजीशन को एब्सोल्यूट करेंगे और हम लोग करेंगे क्या, हम लोग इसको टॉप से सेट करेंगे ऑब्वियसली ट्वेंटी परसेंट। चलो देखते हैं हम हमका कितना दिखता है वो सिंपली। ऑल राइट, ये देखो इस तरीके से मुझे दिखाई दे रही है। मैं इसको ट्वेंटी थ्री परसेंट या इसके समथिंग कर देता हूँ, ट्वेंटी टू परसेंट के करीब करके देखता हूँ मैं सिंपली परफेक्ट। और प्लेस आइटम हम लोग सेंटर करेंगे और डिस्प्ले हम लोग यहाँ पे सिंपली ग्रिड सेट करेंगे और हम लोग सिंपली चीज़ को रिफ्रेश करेंगे परफेक्टली, ठीक है। हम लोग इसका फ्रंट वेट बोल्ड वगैरह कर सकते थे और मैं यहाँ पे सिंपली फ्रंट वेट का इस फ्रंट वेट इसका बोल्ड परफेक्टली कर लेता हूँ इस तरीके से। अब ये परफेक्ट दिखाई दे रहा है। आप लोग इसमें बॉर्डर रेडियस वगैरह करना चाहो तो कर दो, नहीं तो इसका कोई नीड है नहीं। सिंपली अगर आप मैं करता हूँ तो चलेगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका रेड कलर है, थोड़ा सा मैं इसको क्या करता हूँ और डार्क कर लेता हूँ, परफेक्ट, अब सही है। यहाँ पे कुछ आपकी एरर दिखाई देगी जब आप लोग ये चीज़ सेट नहीं करते हो, अगर करते हो तब तो कोई बात ही नहीं है। तो गाइज हमारा ये फॉर्म है ये तो सिंपली कंप्लीट हो चुका है। इसकी मीडिया का भी बाकी, क्योंकि फ़ोन के अंदर अब जब भी आप लोग फ़ोन डिवाइस के अंदर देखोगे तो ये थोड़ा सा डैमेज होने वाला है, तो ये चीज़ हम लोग को सेट करनी पड़ेगी, वो चीज़ भी हम लोग डेफिनेटली यहाँ पे सेट करेंगे। तो बस गाइज बताना चाहूँगा आज उतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you guys so much, take care, bye bye.